नमस्कार ATOZDISHES Usha korjani में आप सबका स्वागत है। आज इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ पालक बीट रूट का लच्छा पराठा। ये इतना मज़ेदार लगता है ना। वैसे तो बच्चे पालक और बीट खाना पसंद नहीं करते हैं, पर आप इस तरह से उन्हें एकदम बढ़िया सा, जितना देखने में ये बढ़िया लगता है ना, खाने में उतना टेस्टी भी है, ऐसा पराठा बना के देंगे तो उन्हें पता भी नहीं चलेगा और वो बहुत ही आसानी से खा लेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। तो उसके लिए मैंने एक मिक्सर जार ले लिया है। इसमें हम डालेंगे एक कप पालक। इसे मैंने अच्छे से वॉश कर लिया था और काट लिया है। एक चौथाई कप जितना पानी डाल देंगे, ढककर पीस लेंगे। दूसरे मिक्सर जार में हमने दो बीट ले लिए थे और इसे मैंने इस तरह से काट लिया टुकड़ों में, अच्छे से वॉश कर लिया था। थोड़ा सा पानी डालकर ढककर उसे भी पीस लेंगे। तो यहाँ पर मैंने दोनों को पीस लिया है। अब एक बाउल लेंगे, छन्नी रख देंगे और जो हमारा ये पीसा हुआ बीट है ना, ये छन्नी में पूरा डालकर इसे हम अच्छे से छानेंगे। छानने से क्या होगा, जो ये बीट के थोड़े बहुत टुकड़े रह गए होंगे पीसते वक्त या इसके जो रेशे होंगे ना, वो छन्नी में आ जाएँगे और इसका बढ़िया सा पल्प इस तरह से हमारे आगे आ जाएगा। तो आटा गूंदने में बिल्कुल भी तकलीफ़ नहीं होगी। इसी तरह से हम पालक का जो है इसे भी डालकर अच्छे से छान लेंगे, ताकि इससे क्या होगा, बढ़िया सा एकदम स्मूथ हमारा पल्प आ जाएगा और आटा गूंदने में बिल्कुल भी मुश्किल नहीं होगी। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं दोनों पल्प निकाल लिए हैं। अब बीट वाला जो है ना पल्प, इसके अंदर हम गेहूँ का आटा डालेंगे, स्वाद अनुसार नमक डाल देंगे, थोड़ी सी अजवाइन को मसल कर डाल देंगे, इससे बढ़िया टेस्ट भी आता है। तो इस तरह से हम आटे को गूंद लेंगे। तो ये जो पल्प है ना, इससे ही आपको आटा गूंद लेना है, हो भी जाता है, पर अगर आप ज़्यादा मात्रा में आटा डाल रहे हैं तो आप पानी का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मुझे पानी डालने की ज़रूरत नहीं पड़ी। और आटा देखिए ना ही ज़्यादा सख्त होना चाहिए, ना ही ज़्यादा नरम, इस तरह से होना चाहिए। हल्का सा हम तेल लगाकर इसे चिकना कर लेंगे और इसे ढककर हम 10 से 12 मिनट तक रख देंगे। इसी तरह से मैंने ये पालक वाला पल्प ले लिया है। इसके अंदर हम डाल देंगे गेहूँ का आटा, स्वाद अनुसार नमक और इसमें भी हम अजवाइन को मसल कर डालेंगे। काफ़ी बढ़िया टेस्ट आता है और खुशबू भी, तो ज़रूर डालिएगा और पराठों में काफ़ी टेस्टी लगती है। इसे भी हम इसी तरह से गूंद लेंगे। तो यहाँ पर मैंने इसमें भी पानी नहीं डाला, बस पल्प से ही हमारा हो गया। पर जैसे कि आपको ज़रूरत पड़ती है तो आप डाल सकते हैं। और ये थोड़ा सा तेल लगा लेंगे, आप घी भी लगा सकते हैं और इसे चिकना कर लेंगे और इसे ढककर इसे भी 10 से 12 मिनट तक रख देंगे। 10 से 12 मिनट के बाद अब पराठे हमें सेकने हैं, तो मैंने ये तवा गरम करने रख दिया है और यहाँ पर आप देख सकते हैं कुछ आटा इस तरह से हो गया है। ये पालक वाले से में हम एक लोई निकाल लेंगे मीडियम साइज़ की।
तो यहाँ पर अब ये जो बीट वाला है, इसमें से भी हम एक लोई निकाल लेंगे, पर ध्यान रखना जो लोई की साइज़ है ना, वो दोनों की एक जितनी होनी चाहिए। तो यहाँ पर ये बीट वाली भी रख दी और ये पालक वाली, दोनों को एक दूसरे के ऊपर रख देना है और इस तरह से दोनों हाथ से इसे हल्का हल्का जोड़ लेना है। इस तरह से करने के बाद सूखा गेहूँ का आटा इस तरह से छिड़कना है आपको और ये छिड़कने के बाद इसे आपको बेलना है। तो देखिए जैसे जैसे ये गोल घुमाते जाना है और इसे बेलते जाना है। ज़्यादा पतला नहीं कीजिएगा और ज़्यादा मोटा भी नहीं, बस इसे बेल लीजिए थोड़ा सा। और बेलने के बाद देखिए कुछ इस तरह से लग रहा है, देखिए कितना बढ़िया लग रहा है। और अब इसके ऊपर लगाएंगे घी। आप तेल भी लगा सकते हैं और तेल वाला भी मैं आपको आगे बताऊंगी। ये मैंने घी लगा लिया है, थोड़ा सा सूखा आटा छिड़क लिया है गेहूं का और थोड़ा सा इस तरह से फैलाने के बाद अब ये एक पट्टी को दूसरी पट्टी के ऊपर रखना है। जैसे मैं कर रही हूँ वैसे ही करना है। देखिए इस तरह से अब ये एक लंबी पट्टी तैयार हो गई है। हल्का सा दबाने के बाद फिर से सूखा आटा लगाएंगे और इसे एक रोल कर लेंगे। देखिए रोल करने के बाद जो इसका किनारा है उसे ऊपर की तरफ आपको दबा लेना है। सूखा आटा फिर से लगाना है और इसे अब आपको बेलना है। हल्के हल्के हाथ से, ज़्यादा ज़ोर नहीं लगाइएगा, बस हल्के हल्के हाथ से इसे बेलते जाएं। तो देखिए कितना कलरफुल और ये बहुत ही मज़ेदार, इसे बनाने में बहुत मज़ा आता है। तो यहाँ पर देखिए मैंने इसे बेल कर तैयार कर लिया है। तवा हमारा अच्छा गर्म है, तवे पे डाल दिया है और अब इसे एक बार पलट लेंगे। जब तक ये सिक रहा है हम दूसरा आपको बता देते हैं। तो उसके लिए आपको फिर से ये दो लोई एक जितनी लेनी है, इसे जोड़ लेना है। जोड़ने के बाद सूखा आटा लगाकर इसे आपको बेलना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैं इसे बेल रही हूँ। और दूसरी साइड हमारा जो ये वाला पराठा है जो हमने तवे पे डाला है, इस पर भी आप घी लगाएं या तेल, पर घी से बहुत ही बढ़िया स्वाद आता है। और अभी सर्दियाँ भी आ गई है, गर्मा गर्म पराठे बहुत ही मज़ा आ जाता है खाने में। तो देखिए मैं यहाँ पर घी लगा रही हूँ, आप मक्खन भी लगा सकते हैं घर का बना हुआ, और तेल भी लगा सकते हैं। घी लगाकर अच्छे से इसे आपको सेकना है एकदम बढ़िया। आप देख सकते हैं इसके परतें कितनी बढ़िया खुल रही हैं। तो इसी तरह से हम अच्छे से सेक लेंगे। हमारा ये पराठा सेक कर तैयार है, तो इसे निकाल लेंगे। और ये जो है ना पराठा जो हम बेल रहे थे, देखिए इसमें मैंने तेल लगाया और सूखा आटा लगा लिया है। अब देखिए इसे भी इस तरह से ही करना है, एक दूसरे के ऊपर रखना है पट्टी को और अब इसे अच्छे से जोड़कर सूखा आटा लगाकर इसे रोल कर लेना है। तो जैसे कि मैंने आपको कहा कि आप तेल भी लगा सकते हैं, घी भी, दोनों से ही स्वाद में थोड़ा सा फ़र्क होगा, पर खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है। ये भी तवे पे हम डाल देंगे और इसे भी अच्छे से पलटते हुए तेल या घी से सेक लेंगे। तो देखिए इसे मैंने सेका भी तेल से ही है, तो इतना ज़्यादा फ़र्क नहीं लगता है, पर खाने में घी ज़्यादा बढ़िया लगता है। तो अब आपको जैसा सही लगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं अच्छे से पलटते हुए मैं इसे सेकती जा रही हूँ और देखिए कितना ये बढ़िया लग रहा है। और हमने अजवाइन डाली है तो काफ़ी बढ़िया खुशबू भी आ रही है उसकी। तो देखिए अब इसकी मैंने थोड़ा सा इस तरह से कर लिया अपने हाथों की मदद से। तो ये बढ़िया एकदम परतों वाला हमारा पालक बीट रूट का पराठा तैयार है। इसे आप दही के साथ खाएं या फिर अचार के साथ, दोनों के साथ बहुत ही बढ़िया लगता है। और आप इसे ऐसे भी खा सकते हैं, बच्चों को टिफ़िन में दें। और मुझे कमेंट सेक्शन में बताएं कि आपको ये मेरी रेसिपी कैसी लगी है। अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। आज के लिए बस इतना ही। Thank you for watching.